बच्चों इंपॉर्टेंट Concept Series में आज हम लोग न्यूटन्स लॉ और फ्रिक्शन दोनों में इस टाइप के क्वेश्चंस बनते हैं जिसमें कि ऑब्जेक्ट का जो मूवमेंट होता है वो दूसरे ऑब्जेक्ट्स पर डिपेंड करता है, जिसको आप कंस्ट्रेंट इक्वेशन से भी सॉल्व करते हैं। और एक शॉर्टकट होता है टेंशन वाला मेथड, हम लोग उसी टेंशन वाले मेथड से सीखेंगे कि ब्लॉक्स का एक्सेलरेशन कैसे निकाला जाता है। बेटा इंपॉर्टेंट Concept Series की एक Playlist है जिसमें हम लोग कई तरह के कंसेप्ट्स को डिस्कस कर रहे हैं, आप लोग उसको जरूर चेक कर लो इस यूट्यूब चैनल पर। Let's begin. सपोज ये हमारे पास एक क्वेश्चन है बेटा, फिलहाल हम लोग इसमें ये ले रहे हैं कि फ्रिक्शन नहीं है, लेकिन इसी में एग्जामिनर फ्रिक्शन को जोड़ करके भी क्वेश्चन फ्रेम कर सकता है। ये तीन मासेस हमको दिखाए गए हैं और इसको हम लोग खींच रहे हैं लेफ्ट साइड में और हमें निकालना है इन ब्लॉक्स के एक्सेलरेशन। फाइन। इसको कंस्ट्रेंट इक्वेशन से अगर सॉल्व करें तो थोड़ा सा लेंथी हो जाता है। टेंशन वाला मेथड कंपैरेटिवली ईजी होता है बेटा। वो मेथड क्या होता है, जब तक स्ट्रिंग एक जैसी है तब तक टेंशन सेम रहेगा। तो मतलब यहाँ पे tension, tension is always a pulling force object से दूर, इस M2 पर टेंशन ऑब्जेक्ट से दूर, चूंकि ये स्ट्रिंग एक जैसी है इसलिए इसमें टेंशन एक जैसा है। ये जो स्ट्रिंग है जिसने M3 को जोड़ रखा है इस पुली से, ये चूंकि इन दोनों को बैलेंस कर रही होगी तो यहाँ पे टेंशन होगा 2T। ठीक है। अब इसको अगर आप इधर खींच रहे हो, आपने एक्सेलरेशन मान लिया कि ये लेफ्ट साइड में, और जाना भी चाहिए क्योंकि अगर आप लेफ्ट साइड में खींच रहे हो फोर्स लेफ्ट साइड में लग रही है। इसको आपने माना राइट साइड में, ये राइट में जा रहा है और इसको लिया आपने A3 जो कि लेफ्ट में जा रहा है। तो धागा एक जैसा है तो टेंशन एक जैसा, और फिर आपने ब्लॉक्स के एक्सेलरेशन को, अ, A1 A2 A3 नाम दे दिया। टेंशन चूंकि किसी भी सिस्टम की इंटरनल फोर्स होती है तो उसका नेट वर्क डन हमेशा जीरो होता है, और बेटा वर्क डन अगर जीरो है तो टेंशन का डॉट प्रोडक्ट आप वेलोसिटी के साथ कर लो चाहे एक्सेलरेशन के साथ कर लो, टोटल लेने पर उसको भी जीरो आना चाहिए। तो ये ट्रिक क्या कहती है, टेंशन मेथड वाली ट्रिक क्या कहती है कि आप टेंशन और एक्सेलरेशन का डॉट प्रोडक्ट करो हर जगह और इक्वल टू जीरो कर दो। तो ये टी इधर ये A1, बेटा इन दोनों के बीच का एंगल चूंकि 180 डिग्री, इसलिए T A one with minus sign. ये माइनस साइन कहाँ से आ गया, क्योंकि आपने टी और ए वन के बीच का डॉट प्रोडक्ट किया वो 180 डिग्री का एंगल है, कॉस 180। यहाँ करो तो बेटा दोनों के बीच का एंगल 0 डिग्री है, इसलिए टी ए टू कॉस 0 का टर्म आया होगा, उसको आप 1 लिख सकते हो। यहाँ पे टू टी ए थ्री, ये भी बेटा दोनों के, क्योंकि दोनों एक ही डायरेक्शन में है, एंगल 0 डिग्री, तो उसको आप 1 लेके चल सकते हो। और इसको आप क्या कर दोगे, 0 0। तो यहाँ से आपके पास एक्सेलरेशन की एक इक्वेशन मिल गई। अगर हम ए टू को इधर ले लें तो A two minus A one plus two A three equal to zero, एक इक्वेशन अपने पास ये आ गई।
ठीक है, अब इसमें कुछ नहीं बचा। एक बार आपने जैसे ही एक्सेलरेशन की इक्वेशंस निकाली, फिर उसके बाद चीज़ें बहुत ईजी हो गई। एम वन वाले ब्लॉक का मोशन लेफ्ट साइड में बॉडी जा रही है तो F minus T equal to M one A one left side में। एम टू वाला ब्लॉक राइट साइड में जा रहा है तो T equal to M two into A two. और बेटा ये जो थ्री वाला ब्लॉक है इसकी इक्वेशन क्या होनी चाहिए बोलो, two T equal to M three A three. हमारे पास टोटल चार इक्वेशंस हो गई, सेकेंड, थर्ड एंड फोर्थ। हम इन्हें सॉल्व करें तो हमें एक्सेलरेशन और अगर इनकेस क्वेश्चन ने धागे का टेंशन मांगा हो तो वो भी हमें मिल जाएगा। तो बेटा ये ट्रिक का इस्तेमाल आप देखोगे आपके जो भी आप जहाँ भी पढ़ रहे हो, ऑफलाइन ऑनलाइन जहाँ भी पढ़ रहे हो, उसके असाइनमेंट्स में ज़रूर इस तरह के क्वेश्चंस होंगे। जैसे आप देखोगे ऐसे ही में काइनेमेटिक्स वाले चैप्टर में, शुरुआत वाले चैप्टर में, उसमें ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन ऐसे दिया हुआ है कि पुलिस है और बीच में एक ब्लॉक है, दोनों साइड को आप कांस्टेंट स्पीड से खींच रहे हो और इस ब्लॉक की स्पीड को मांगा गया है। इस तरह के आप क्वेश्चंस पर इससे प्रैक्टिस करो और देखो कितना क्वेश्चंस अब आपसे आसानी से सॉल्व हो जाएगा, जो कि पहले आपको टिपिकल लग रहा होगा, टफ लग रहा होगा। तो बेटा इंपॉर्टेंट Concept Series का एम यही है कि हम लोग छोटे-छोटे कंसेप्ट्स को उठाएं और एक छोटे वीडियो में उसे कवर करने की कोशिश करें। ठीक है, तो बेटा अब आपको इसके अलावा और कौन से टॉपिक्स चाहिए या किस कंसेप्ट में दिक्कत है, किस, किस कंसेप्ट को आप पहले चाहते हो, उसको आप चैट बॉक्स में लिख के बताओ। ये इंपॉर्टेंट Concept Series आपके लिए कितनी हेल्पफुल हो रही है ये भी बताओ। बेटा आप चाहे जेई चाहे NEET किसी की प्रिपरेशन कर रहे हो, अभी आप इलेवेंथ में हो, ट्वेल्थ में हो या आप ड्रॉपर स्टूडेंट हो, यानी आपका एम iitjee या NEET है, तो आपके physics की प्रिपरेशन को स्ट्रॉन्ग करने के लिए आप physics moonshot ऐप को डाउनलोड करो। ठीक है बेटा, उसमें आप फ्रीली अपने डाउट्स पूछ सकते हो चैट सेक्शन में, उसमें आप टेस्ट दे सकते हैं सारे चैप्टर के विदाउट एनी चार्ज। उसमें फ्रीली टेस्ट अवेलेबल हैं और फ्रीली आप चैट सेक्शन में जाके अपने डाउट्स को पूछ सकते हो। और प्लस जैसे मान लो आपने किसी कोचिंग में जब आपने एडमिशन लिया तो आपका वो चैप्टर वहाँ पे एडमिशन लेते समय कवर हो चुका था, छूट चुका था, या due to what ever reason आपका रिलेटिव वेलोसिटी वीक है, due to what ever reason आपका न्यूटन्स लॉ वीक है, मान लो न्यूटन्स लॉ के बेटे कंसेप्ट से ये वीक है, तो आपको पूरा पैकेज लेने की जरूरत नहीं पड़ती। उस ऐप पर chapter wise packages available है। जैसे किसी बच्चे का सिर्फ न्यूटन्स लॉ वीक है तो न्यूटन्स लॉ बिल्कुल बेसिक लेवल से, यानी बिल्कुल पहले वाले जो तीन लॉज हैं वहाँ से लेकर के कंप्लीट एंड तक कंस्ट्रेंट इक्वेशन और ये सारे क्वेश्चंस, इनको पूरा एक्सप्लेन भी किया गया है।
और उसमें पूरे असाइनमेंट्स हैं, एस के क्वेश्चंस का भी असाइनमेंट है और उसके अलग से सेलेक्टेड क्वेश्चंस का असाइनमेंट है कि आपने इतने लेक्चर्स पढ़ लिए, अब आप ये क्वेश्चंस कर लो, इतने लेक्चर्स पढ़ लिए, मतलब बिल्कुल एक प्लान्ड वे में आपको उसमें मिलता है, ठीक है। और अगर कहीं कोई डाउट होता है तो उसको भी आप चैट सेक्शन में पूछ सकते हो और वो जो कोर्सेज अवेलेबल हैं बहुत नॉमिनल कॉस्ट में अवेलेबल हैं, ठीक है। तो बच्चों उससे हेल्प लो और अपनी तैयारी को बहुत स्ट्रॉन्ग करो ताकि एक बहुत बहुत बढ़िया रैंक से आप सिलेक्शन निकालो। God bless you.